सो हेलो गाइस, आप सभी मुझे जानते हैं, मैं हूं ऋषभ प्रसाद। आज हम बात करेंगे Class 12 Physical Education का chapter number 1 PlanningInSports। इसमें से जो ये वेरियस कमेटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये पॉइंट्स से जरूर आपके क्वेश्चन बनते हैं, चाहे हम सैंपल पेपर की बात करें, चाहे सीबीएसई की तरफ से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो दिए गए हैं, हर चीज में इस कमेटी के बारे में मेंशन किया गया है। इसका मतलब ये है कि आपके क्वेश्चन इसमें से जरूर आएंगे, सैंपल पेपर में भी इसमें से आपको क्वेश्चन देखने को मिले होंगे। तो इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। कुल 11 कमेटी है। मुझे पता है आप सभी को इसके बारे में कंसेप्ट बच्चों को क्लियर नहीं होता है, इसी वजह से मैं इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ छोटा सा, जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। ये 11 तरीके के कुल कमेटी होते हैं जो अपने अपने रोल को प्ले करते हैं। किस लिए? जैसे कि एक प्रोग्राम सफल हो सके, एक टूर्नामेंट या एक लीग क्या हो सके, वो सफल हो सके। जैसे मैं आपको एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। आपके स्कूल में अगर एक एनुअल डे होता है तो इसके लिए म्यूजिक टीचर आपका म्यूजिक प्रिपेयर कराते हैं, डांस टीचर डांस प्रिपेयर कराते हैं, गिफ्ट लाने का टीचर सिर्फ गिफ्ट को लाने का काम करते हैं, एक टीचर जो क्या करते हैं इमिटेशन देने का काम करते हैं, एक टीचर जो आपके लिए मिठाई उठाई का बंदोबस्त करते हैं कि आपका प्रोग्राम होने के बाद आपको मिठाई खिलाया जा सके। तो अलग-अलग टीचर मिलकर अलग-अलग प्रोग्राम को करते हैं। उसके बाद क्या होता है, इस तरीके से एक प्रोग्राम जो है पूरा आपका एनुअल डे सफल हो सकता है। उसी तरीके से ओलंपिक कराने के लिए या लीग या आईपीएल कराने के लिए एक कमेटी की दरकार पड़ती है, जिसमें अलग-अलग लोग अलग-अलग टाइप के वर्क को परफॉर्म करें, जैसे कि वो जो एक लीग है या टूर्नामेंट है या ओलंपिक है वो अच्छी तरीके से पूरा हो सके। तो ऐसे ही 11 तरीके के पॉइंट्स के बारे में या कमेटी के बारे में आपके एनसीईआरटी के बुक में दिया हुआ है। इन 11 के बारे में मैं आपको एक एक करके समझा दूंगा और आपका कंसेप्ट बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस 5 मिनट आप हमारे साथ बने रहें। सबसे पहला पॉइंट जो हमारा कमेटी आता है, कमेटी फॉर पब्लिसिटी। ये क्या काम करता है? पब्लिसिटी करने का काम करता है, क्योंकि आईपीएल जैसा या ओलंपिक जैसा इवेंट्स में अगर पब्लिसिटी नहीं होगा तो लोग नहीं जुड़ेंगे, और लोग नहीं जुड़ेंगे तो टिकट नहीं बिकेगा और उनका प्रॉफिट नहीं होगा। तो इस वजह से पब्लिसिटी करने का एक कमेटी को दे दिया जाता है और बोला जाता है कि आप सिर्फ क्या करें, पब्लिसिटी करें, या सोशल मीडिया में हो, न्यूज़पेपर में हो, टेलीविजन में हो, अलग-अलग जगह में आप आईपीएल का देखते होंगे बहुत ज्यादा एडवर्टाइजमेंट। तो ये क्या हो गया, पब्लिसिटी करने का काम कौन करते हैं, जो कमेटी फॉर पब्लिसिटी। क्लियर हुआ? एकदम आसान शब्दों में मैं आपको समझाऊंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, आपका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। दूसरा जो कमेटी आता है ट्रांसपोर्ट कमेटी। कॉपी में इसको लिखते हुए चलिए, ऐसा ना कि आपको फिर वीडियो देखना पड़े, एक बार लिख के नोट्स बना लीजिए, दरकार नहीं पड़ेगी आपको फिर देखने की। ट्रांसपोर्ट कमेटी में ये काम करते हैं कि वो क्या काम करते हैं, एकोमोडेशन का काम करते हैं, यानी कि कोई भी गेस्ट को लाने के लिए या जो लोग पार्टिसिपेंट्स है या कोई जो ऑर्गेनाइजर है या बड़े-बड़े लोग जो हैं ऑफिशियल्स हैं, उनको एक जगह से दूसरे जगह लाने के लिए, यानी कि होटल से प्रोग्राम तक या प्रोग्राम से कहीं और तक, इस तरीके के लोगों को उनका मूवमेंट कराने के लिए ट्रांसपोर्ट कमेटी बनाया जाता है, जिनका काम होता है सिर्फ ट्रांसपोर्ट व्यवस्था को देखना, यानी कि प्लेयर्स को लाने के लिए, प्लेयर्स को फिर रूम तक पहुंचाने के लिए, इस तरीके का काम करते हैं ट्रांसपोर्ट कमेटी।
उसके बाद हम अपने तीन नंबर कमेटी की तरफ चलते हैं, जो क्या है ground and equipment committee. Ground और इक्विपमेंट कमेटी क्या करते हैं, इनका काम होता है कि ग्राउंड में किस किस तरीके की इक्विपमेंट की जरूरत पड़ेगी। अब ओलंपिक जैसे गेमों में बहुत तरीके के 20-30 तरीके के इवेंट्स होते हैं अलग अलग तरीके के, तो इन इवेंट्स को कराने के लिए अलग अलग इक्विपमेंट्स की जरूरत पड़ती है। उन इक्विपमेंट्स को पहुंचाने के लिए भी कमेटी को बनाया जाता है कि ये कमेटी सिर्फ उनका इक्विपमेंट्स देखने का काम करे कि क्या क्या चीज की दरकार है, उन सारी चीजों को वहां पे पूरा कर दिया जाए। ठीक है, तो ये हो गया ग्राउंड एंड इक्विपमेंट कमेटी का काम। इसको फिर ऐसा नहीं है कि पब्लिसिटी कमेटी इस काम को करेगा, पब्लिसिटी सिर्फ पब्लिसिटी करने का काम करेगा, ग्राउंड एंड इक्विपमेंट कमेटी सिर्फ अपने काम को करेगा, उसको बाकी चीजों से कुछ लेना देना नहीं है। उसके बाद आता है refreshment and entertainment committee. Refreshment और एंटरटेनमेंट कमेटी क्या करता है, ये काम करता है किसी भी गेस्ट को ड्रिंक देने का, ठीक है, साथ ही साथ म्यूजिक, सॉन्ग्स, इस तरीके की चीजों को लगाया जाए जैसे कि लोगों का एंटरटेनमेंट हो सके। आईपीएल के बीच में बहुत सारा गाना वाना सुनते होंगे, ये भी एंटरटेनमेंट कमेटी का काम होता है। रिफ्रेशमेंट यानी कि जितने भी बाहर से ऑफिशियल्स आए हैं, जज आए हैं, जितने पार्टिसिपेंट्स आए हैं, उनको ड्रिंक्स देना या उनको अलग-अलग तरीके के खाने पीना, चॉकलेट, ये सारी चीज प्रोवाइड करने का काम होता है रिफ्रेशमेंट एंड एंटरटेनमेंट कमेटी का। ये और कोई दूसरा चीज नहीं करेंगे, म्यूजिक म्यूजिक भी प्ले यही करते हैं। तो ये हमारा चौथा कमेटी हो गया। पांचवा कमेटी हो गया हमारा रिसेप्शन कमेटी। रिसेप्शन कमेटी का क्या काम होता है, इनका काम होता है कि चीफ गेस्ट को किस तरीके से रिसेप्शन, मतलब किस तरीके से उनको लाया जाए, ठीक है, साथ ही साथ स्पेक्टेटर को, साथ ही साथ क्लोजिंग, ओपनिंग सेरेमनी, ये सारा चीज जो काम होता है ये रिसेप्शन कमेटी का काम होता है मैनेज करना। ये उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि वो गेस्ट को देखें, वेलकम करने का काम रिसेप्शन कमेटी करता है, ठीक है। तो ये हमारे पांच तरीके की कमेटी हो गए। छठा नंबर जो हमारा कमेटी आता है committee on entries and programmes. ये लोग क्या काम करते हैं, एंट्री पास देने का काम करते हैं कि किन किन पार्टिसिपेट को एंट्री पास देना है। साथ ही साथ ये काम करते हैं कि कितने लोग स्पेक्टेटर्स आएंगे, उनके लिए सीटों का अरेंजमेंट कराना, फिक्सचर बनाना टीम का कि कौन सा टीम किसके साथ कंपटीशन करेगा, ये सारे काम होते हैं committees on entries and programmes का काम करते हैं ये लोग, ठीक है। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट आता है वो है कमेटी फॉर ऑफिशियल। आशा करता हूं कि आपको सब क्लियर हो रहा होगा। मेरी बातों को आप अपने तरीके से एक कॉपी में नोट्स भी बना लीजिए जिस तरीके से आपका फिर आप भूले ना, ठीक है। तो ये छोटा सा काम कर लीजिए अभी। फिर हो गया कमेटी फॉर ऑफिशियल। ऑफिशियल जो होता है उनका काम होता है कि जज को सिलेक्ट करने का काम, रेफरी को, अंपायर को सिलेक्ट करेंगे कि कौन-कौन होंगे इवेंट में, कौन-कौन से जज होंगे, कौन-कौन से अंपायर होंगे, कौन-कौन से रेफरी होंगे, ये चुनने का काम करते हैं कमेटी फॉर ऑफिशियल का काम होता है। ये कोई दूसरा कमेटी इस काम को नहीं करेगा। हर कमेटी अपना काम खुद करता है, किसी भी दूसरे कमेटी का हेल्प नहीं लेता या दूसरा कमेटी किसी और वाला में जाके हस्तक्षेप यानी कि इंटरफेयर नहीं करते हैं। तो ये ऑफिशियल का हो गया।
अनाउंसमेंट कमेटी, सबसे ये इंपॉर्टेंट और मजेदार ये लोग ही होते हैं, बहुत अच्छे तरीके से अनाउंस करते हैं। जैसे कि आपने क्रिकेट के खेल में भी देखा होगा, बहुत अच्छी तरीके से लोग क्या करते हैं, अनाउंस करते हैं, तो सुनने में भी बहुत अच्छा लगता है। वो काम होता है अनाउंसमेंट कमेटी का कि किस लोगों को कहाँ मूवमेंट करके जाना है, कौन सा मैच अभी होने वाला है, नेक्स्ट मैच का विजय माने इस मैच का विजेता कौन है, नेक्स्ट मैच आपका क्या है, ये काम करने का काम करता है अनाउंसमेंट कमेटी। ओके, उसके बाद आके आपका फर्स्ट एड कमेटी, ये आपको नाम से पता चल रहा होगा, ये आपको समझाने की जरूरत नहीं, आप सब बहुत ज्यादा चालाक और शातिर है और बहुत टैलेंटेड भी है, तो उतना जरूरत नहीं। फर्स्ट एड कमेटी का मतलब जस्ट ये होता है कि अगर खेल के दौरान किसी को चोट लग जाता है तो उसको किस तरीके से ट्रीट किया जाए, किस तरीके से जल्दी से जल्दी अस्पताल तक पहुंचाया जाए, फर्स्ट एड दिया जाए, ये काम करना होता है फर्स्ट एड कमेटी का। जो एम्बुलेंस के मूवमेंट, ये सारी चीजों के ऊपर वो ध्यान देते हैं। साथ ही साथ होता है प्रोटेस्ट कमेटी। प्रोटेस्ट कमेटी क्या होता है, अगर कोई डिसीजन जज का, रेफरी का, एम्पायर का सही नहीं हो और दूसरे टीम इस चीज के लिए अगर वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो उस समय प्रोटेस्ट कमेटी देखता है कि अगर डिसीजन जो अंपायर के द्वारा या जज के द्वारा दिया हुआ है सही है गलत, अगर गलत है तो वहां पे वो न्याय देने का काम करता है, यानी वहां पे जस्टिस दिलाने का काम ये कौन करता है, प्रोटेस्ट कमेटी करता है। उसके बाद आ गया फिनेंस कमेटी। फिनेंस कमेटी का नाम से पता चल रहा है, इनका काम होता है कि कितना खर्च हो रहा है खेल पे, कितना उनका बजट था, कितना मतलब खर्च करना है इन एक टूर्नामेंट को कंडक्ट कराने के लिए, या ओलंपिक जैसे बड़े बड़े टूर्नामेंट, आईपीएल जैसे बड़े टूर्नामेंट को कराने के लिए, ये सारी चीज देखने का काम करता है फिनेंस कमेटी कमेटी। तो ये कुल ग्यारह तरीके की कमेटी हो गए जो आपके बुक में दिए हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें से हंड्रेड परसेंट आपका क्वेश्चन आएगा, कोई भी कमेटी के थ्रू आ सकता है। मैं जो अपना नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको कम से कम 40 प्लस एमसीक्यू कराऊंगा इसी चैप्टर से, यानी कि प्लानिंग इन स्पोर्ट्स से, जैसा कि आपका फिजिकल एजुकेशन में आपके पूरे मार्क्स आए। और मैं जैसे कि आपको बताया कि ये क्या है आपका एक बैकबोन के हिसाब से, अगर मान लीजिए आपका कोई सब्जेक्ट खराब हो जाता है तो ये बैकअप का काम करेगा। इस बेसिस में आपको 40 में 40 लाना माने अनिवार्य है, कंपलसरी है, तो आप ला भी सकते हैं और मैं आपके साथ रहूंगा हमेशा, आपको 40 में 40 दिलवा के रहूंगा। आप बस मेरे साथ बने रहें। मिलेंगे आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें और मुस्कुराते तो जरूर रहें। जय हिंद, जय भारत।